Welcome to cooking junction. आज मैं सांभर बनाने की रेसिपी शेयर करूँगी। sambhar dosa या इडली के साथ काफ़ी अच्छा लगता है खाने में। तो यहाँ पर हमने राहड़ की दाल 100 ग्राम लिया है और इसे साफ से धोकर भिगोकर एक घंटे के लिए छोड़ दिया था। तो एक घंटा हो चुका है। अब इसे हम प्रेशर कुकर में डालेंगे और एक प्रेशर कुकर में सारे दाल को डाल देंगे। उसमें एक गिलास पानी डालेंगे और एक चुटकी हल्दी पाउडर, एक चुटकी नमक डालकर इसे हम गलाएंगे। दो सीटी आने तक इसे पकाएंगे। कुकर के लिड को लगा देते हैं और दो सीटी आने तक इसे पकाएंगे। जब तक हमारी दाल गल रही है हम मसाला तैयार कर लेते हैं। तो यहाँ पर हम तेल डालेंगे और उसमें राई दाना, दो लाल मिर्च और डालकर इसे चटकने देंगे। तो यहाँ पर चटक चुका है और इसमें एक मीडियम साइज़ का प्याज बिल्कुल बारीक चॉप किया हुआ इसे डालकर सॉफ्ट होने तक पकाएंगे। हींग एक चुटकी डाल देंगे और करी पत्ता, करी पत्ता से खुशबू काफ़ी अच्छी आती है, इसलिए करी पत्ता ज़रूर डालें। एक मीडियम साइज़ का टमाटर है, इसे भी हम डाल देंगे इसमें और नमक टेस्ट के हिसाब से डालेंगे। यहाँ पे एक चम्मच डाल रहे हैं हल्दी पाउडर हाफ टी स्पून और कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर एक चम्मच और बड़े चम्मच से एक चम्मच हम यहाँ पर डाले हैं सांभर मसाला। कश्मीरी लाल मिर्च से टेस्ट कलर इसका अच्छा आता है, इसलिए कश्मीरी लाल मिर्च डालें। और यहाँ पर गाजर है, ये बिल्कुल छोटे साइज़ में कटा हुआ है। बीम है, ये भी छोटे साइज़ में काट लिया है। और सोजन है, आलू, घिया, लौकी और ये बैगन, ये सब थोड़े थोड़े से है, हाफ हाफ कटोरी, इस सबको डालकर हम भूनेंगे इसे। और यहाँ पे थोड़ा सा पानी डाल देंगे। पानी डालकर इसे गलाएंगे और साथ में भून भी लेंगे। तो यहाँ पर गल चुका है और भून भी गया है। तब इसमें हम इमली का डालेंगे एक चम्मच बड़े चम्मच से और थोड़ा सा गुड़ भी डालेंगे। और यहाँ हमारा दाल जो है वो गल चुका है। तो अब इसमें हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे दाल को, चम्मच से या किसी चीज़ से मिक्स कर लेंगे इस तरह से। और इसमें हम सब्जी के साथ इसे मिक्स कर लेंगे दाल को। आज इसे बराबर से चलाएंगे। तो दाल हमारी गाढ़ी है, इतनी गाढ़ी नहीं चाहिए, अभी और हमें पकाना है। तो इसमें हम पानी एक गिलास और डालेंगे और डालकर इसे खूब पकाएंगे। लगभग 10 मिनट हम इसे मीडियम फ्लेम पर या फिर बाद में लो कर देंगे और पकाएंगे। ऊपर से सांभर मसाला एक चम्मच और डाल देते हैं और डालकर इसे पकाएंगे। तो यहाँ पर हमारा दाल जो है गल पूरा अच्छे से पक चुका है और गाढ़ी भी हो चुकी है, लेकिन थोड़ा ठंडा होने के बाद और गाढ़ी हो जाएगी। तो इसी तरह का हमें चाहिए। तो यहाँ पर बनकर तैयार है। रेसिपी आपको कैसी लगी आपको।